अमेरीकी राष्ट्रपती डॉनल्ड ट्रॉम्प ने पीए मोधी का नाम लेकर जूट बोला ट्रॉम्प के बयान से भारत में मचा है सियासी घमासान वाइट हाउस में पाकिस्तानी प्रधान मंतरी इमरांद खान से मुलाकात के दौरान डॉनल्ड ट्रॉम्प ने कहा कि कश्मीर के मसले को सुझाने में पीए मोधी ने उनसे मदद मांगी है कश्मीर पर अमरीकी सालसी की पेशकश भारती सियासत में हलचल मच गई भारती अपोजीशन ने भी वजरियाजम नरेंदर मोधी से मतालबा किया है कि पारलिमान में आकर ट्रॉम्प के दावे की वजाहत पेश करें लोकसभा में मोधी जवाब दो के नारे लगाए गए कॉंग्रस राहनुमा सोनिया गांदी का कहना था कि सद्र ट्रॉम्प गलत बयानी कर रहे हैं या भारती हुगूमत जूट बोल रही है नरेंदर मोधी सामने आकर हकीकत वाज़े करें कॉंग्रस पार्टी के ही राहुल गांदी का कहना था कि भारती वज़िर आजम नरेंदर मोधी ने अमरीकी सद्र डॉनल्ड ट्रॉम्प से दरख्वास करके कौम को धोका दिया दूसरी तरफ ट्वीटर पर भी भारती शहरी खूब भडास निकाल रहे हैं और कश्मीर पर अमरीकी सद्र के बयान और नरेंदर मोधी के खिलाफ ट्वीट कर रहे हैं हर कोई मतालबा कर रहा है कि नरेंदर मोधी जल्द कौम को सच बताएं